Hello friends, welcome back to Stock Info. आज इस वीडियो में इंडिया का well known investor mister ashish dhawan का करंट portfolio को लेकर डिस्कशन करेंगे, जहाँ पे उन्होंने 13 स्टॉक होल्ड करते हैं बाद उनमें से 12 कंपनी जो स्मॉल कैप कंपनी है, दैट मीन्स उन्होंने स्मॉल कैप कंपनी को ज़्यादा प्रेफर करते हैं एंड उनका भी करंट नेटवर्थ है 2500 करोड़ का। एंड यहाँ पे ashish dhawan को लेकर अलग से कुछ इंट्रोड्यूस नहीं दे रहे हो बिकॉज उनके बारे में गूगल में भरा हुआ है, आप चाहे तो पढ़ सकते हो। तो डायरेक्ट चले थे portfolio के अंदर। तो ashish dhawan का जो 13 स्टॉक का जो portfolio है उनमें से 12 स्टॉक जो है स्मॉल कैप कंपनी है एंड एक कंपनी जो आपका मिड कैप कंपनी है। एंड उस 13 कंपनी के अंदर दो कंपनी ऐसा है जो फंडामेंटली बहुत ही वीक है। तो पहले जो दो कंपनी वीक है उनके बारे में Cover करेंगे, देन जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी निकल करते हैं उनको लेकर भी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट कंपनी का नाम निकल करते हैं R P S G ventures limited का। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है 1346 करोड़ का। कंपनी का R O E that means return on equity जहाँ पे नेगेटिव में शो हो रहा है and E P S that means earning per share भी यहाँ पे नेगेटिव में शो हो रहा है। प्लस यहाँ पे कंपनी का डेटा जो आपका इनसफिशिएंट है, यहाँ पे देख सकते हो पी भी कुछ शो नहीं हो रहा है। तो एज ए रिटेल इन्वेस्टर ऐसा कंपनी को हम लोग को अवॉइड करना चाहिए जहाँ पे कंपनी का डेटा क्लियर नहीं है, प्लस कंपनी का फंडामेंटली वीक है। एंड नंबर सेकंड पे पल्ट टेक्नोलॉजी का नाम निकलेगा। यहाँ पे भी कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी जो नेगेटिव में शो हो रहा है and EPS that means earning per share भी नेगेटिव में शो हो रहा है, प्लस यहाँ पे स्टॉक पी भी कुछ शो नहीं हो रहा है। तो उनका जो 13 स्टॉक का portfolio है तो उनमें से ये जो दो कंपनी बताया, ये दो कंपनी फंडामेंटली बहुत ही वीक है। यहाँ पे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कैटेगरी के अंदर फर्स्ट कंपनी का नाम निकल कर आता है एजीए ग्रीन पैक लिमिटेड का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर 3714 करोड़ का। कंपनी का R O E that means return on equity, जो पैसा आप इस पे निवेश कर रहे हो उसी पैसे को यूटिलाइज करके कंपनी कितने प्रॉफिट अर्न करते हैं उसको इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे 16.6% प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। एंड आर ओ सी मीन्स होता है return on capital employed, that means जो पैसा आप इस पे निवेश कर रहे हो उसी पैसे को प्लस कंपनी के पास टोटल जो कैपिटल है उसको कंपनी कितने अच्छे से मैनेज कर रहे हैं उसको बोलते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय। तो उससे कंपनी 14.8% प्रॉफिट अर्न करे जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। कंपनी का करंट स्टॉक भी चले 14.9 का। अगर यहाँ पे पेग रेशियो देखा जाए तो पेग रेशियो 1 से कम है, 0.58 का पेग रेशियो है, दैट मीन्स एक अंडर वैल्यू कंपनी है। कंपनी का अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो कंपनी के पास ओनली 0.46 लाख का डेट टू इक्विटी है। और अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास 1594 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है। एंड कंपनी का current, uh, EPS that means earning per share चल है 40.4 रुपीज़। देन आते हैं ग्रीनलैंड इंडस्ट्रीज का नाम। यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैप निकल कर 6038 करोड़ का। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 15.8% है एंड आरओसी 14.2% है। कंपनी का पेग रेशियो 3.22 का है, दैट मीन्स एक, अ, हाई वैल्यू में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। कंपनी का डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जॉब का 0.65 लाख का है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास 956 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है। देन आता है इक्विटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल गया 9370 करोड़ का। कंपनी का आरओई जो का 13.5% निकल कर है, आरओसी जो का 9.24% निकल कर है। कंपनी का करंट स्टॉक भी चले 16.3 का। और अदर एंड यहाँ पे अगर पेग रेशियो देखो तो जहाँ पे 1 से कम है 0.21 का है, दैट मीन्स एक अंडर वैल्यू कंपनी देखने को मिल रहा है। कंपनी का यहाँ पे डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो आपका 5 करोड़ का डेट टू इक्विटी है। अदर एंड यहाँ पर अगर रिजर्व देखा जाए तो 2994 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है कंपनी के पास। कंपनी का करंट ईपीएस चले 5.16 rupees, that means earning per share.
Then आते हैं बिरला सॉफ्ट लिमिटेड का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है nine thousand thirty nine crore का। कंपनी का आर निकल कर thirteen point two percent R O C seventeen point five percent निकल कर है। कंपनी का करंट स्टॉक भी चले ट्वेंटी सेवन पॉइंट थ्री का। कंपनी का पेग रेशियो यहाँ पे फोर फोर निकल कर है। दैट मीन्स एक हाई वॉल्यूम में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। कंपनी के यहाँ पे अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो आपका zero point zero four lakh का है ओनली अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास two thousand three hundred ninety three crore का रिजर्व पड़ा हुआ है। कंपनी का करंट ईपीएस चले ट्वेल्व पॉइंट वन का। देन आता है जेनस्टार टेक्नोलॉजी का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है nine thousand twenty three crore का। कंपनी का आर जो आपका इलेवन पॉइंट सिक्स परसेंट निकल कर है एंड आर ओ सी जो आपका फिफ्टीन परसेंट निकल कर है। कंपनी के पास डेट बहुत ही कम है जीरो पॉइंट नाइन लाख का ओनली डेट है। अदर यहाँ पर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास two thousand nine hundred thirty one crore का रिजर्व पड़ा हुआ है। कंपनी का करंट स्टॉक पी चले ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव का। अगर पेग रेशो देखा जाए तो यहाँ पे फोर पॉइंट थर्टी सिक्स निकल कर है। दैट में एक हाई वैल्यू पे ट्रेड होते दिख रहे हैं। कंपनी का करंट ईपीएस चले फोर्टीन पॉइंट फाइव का। देन आता है अरविंद फैशन लिमिटेड का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है four thousand two hundred seventy five crore का। कंपनी का आर ओ सी जो आपका थर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट निकल कर है एंड आर ओ जो आपका four point forty seven percent निकल कर है। कंपनी का अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो आपका वन करोड़ का डेट दिख रहा है यहाँ पे यहाँ पर कंपनी का रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास eight hundred fifty seven crore का रिजर्व पड़ा हुआ है। देन आता है कोएस्कॉप लिमिटेड का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है six thousand three hundred sixty three crore का। कंपनी का आर ओ निकल कर है सेवन पॉइंट थर्टी सिक्स का एंड आर ओ सी जो आपका नाइन पॉइंट सेवेंटी फोर का निकल कर है। कंपनी के पास डेट टू इक्विटी बहुत ही कम है zero point thirty six lakh का ओनली डेट टू इक्विटी है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास two thousand four hundred twenty one crore का रिजर्व पड़ा हुआ है। कंपनी का current EPS that that means earning percent चल है फिफ्टीन पॉइंट वन का। देन आता है I D S P limited. Company का मार्केट कैप निकल कर है sixteen thousand two hundred sixteen crore का। कंपनी का डेट टू इक्विटी पूरा पूरा जीरो है दैट मीन्स एक डेट फ्री कंपनी है। कंपनी के पास रिजर्व पड़े हुए nine thousand nine hundred ninety seven crore का रिजर्व पड़े हुए है। कंपनी का R O E six point fifty six percent है and R O C ten point four percent निकल कर है। कंपनी का EPS twenty six point five five rupees का निकल कर है। देन आते हैं ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड का नाम। कंपनी का market cap seventeen thousand nine hundred forty seven crore का है। कंपनी का R O C fourteen point six percent निकल कर है, R O E five point forty six percent का निकल कर है। कंपनी का debt to equity zero point forty six lakh का है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास nine thousand four hundred forty six crore का रिजर्व पड़ा हुआ है। कंपनी का करंट ईपीएस चले अर्निंग पैसा जो आपका टेन पॉइंट फाइव रुपीज चल रहा है। देन आता है डिस्ट्रीब्यू इंडिया लिमिटेड का नाम। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है two thousand five hundred fifty crore का। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी जो आपका थ्री हंड्रेड फोर परसेंट निकल कर है, जो बहुत ही ज़्यादा देखने को मिला है। अदर यहाँ पे अगर ईपीएस देखो तो अर्निंग परसेंट जो है पे नेगेटिव में शो हो रहा है, तो यहाँ पे बैलेंसिंग मैच नहीं कर रहा है। मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन कंफ्यूजन लग रहा था। दैट्स वाई यहाँ पे मैं कंपनी का जो लास्ट फाइव ईयर्स का average return on equity and R O C है वो कंसिडर करूँगा। यहाँ पे अगर लास्ट फाइव ईयर्स का कंपनी का आर ओ देखा जाए तो जो आपका इलेवन पॉइंट थ्री परसेंट निकल कर है एंड आर ओ सी जो आपका इलेवन पॉइंट टू परसेंट निकल कर है, जो कि एवरेज माना जाता है। यहाँ पे कंपनी का डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर्टी लाख का डेट टू इक्विटी, अदर यहाँ पे अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास यहाँ पे कुछ भी रिजर्व नहीं शो रहा है। तो यहाँ पे अगर इस कंपनी का ओवरऑल फंडामेंटल देगा तो फंडामेंटल उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं लग रहा है मुझे इस कंपनी का भी। एंड यहाँ पे लास्ट कंपनी का नाम निकल करते हैं Mahindra Mahindra finance service limited का। कंपनी का मार्केट कैप निकल कर thirty five thousand seventeen crore का, दैट मीन्स एक मिड कैप कंपनी है।
कंपनी का स्टॉक भी चले सिक्सटीन पॉइंट सिक्स का। अगर आर ओ देखा जाए तो जो आपका इलेवन पॉइंट नाइन परसेंट निकल कर है एंड आर ओ सी जो आपका eight point eighty nine percent निकल कर है। कंपनी का डेट टू इक्विटी यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा है, फोर करोड़ का डेट टू इक्विटी देखने को मिला है। अदर एंड यहाँ पे अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास eighteen thousand three hundred thirteen crore का रिजर्व पड़ा हुआ है। कंपनी का पेग रेशो वन से ज़्यादा है, दैट मीन्स एक हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड होते हुए दिख रहा है। तो ये हो गया टोटल थर्टीन कंपनी जो ashish dhawan जी ने करंट portfolio के अंदर होल्ड करते हैं। बट बी केयरफुल, कोई भी कंपनी के अंदर निवेश करने से पहले खुद से एक बार जरूर रिसर्च करके निवेश करना। एंड ये video only for education purpose है, मेरी तरफ से कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है।